Hello friends, welcome to back our YouTube education channel. आज की इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं class seventh S chapter number one, Rajput age new rulers and state. Wadhwan, Diu, Okhamandal, Pathgarh, Lakhpat, Bhadravati, Kutch. Among all these rulers the rule of Solanki. ये सभी जो रूलर्स हैं वो सोलंकी, ये सभी जो रूलर्स हैं उन्होंने सोलंकी में रूल किया था। Kings are considered to be the golden age. ये राजाओं ने इनके टाइम को गोल्डन एज बना दिया था। Powerful rulers of this clan include Mulraj, Bhimdev one, Siddharaj Jaisingh, Kumarpal, Bhimdev two. यहाँ पे इस डायनेस्टी के जो पावरफुल रूलर्स हैं, भीमदेव वन है, सिद्धराज जयसिंह है, कुमारपाल है, भीमदेव टू है। During the rule of Solanki, Solanki के रूल में गुजरात जो था वो पैसों के तौर पे भी और कल्चरली यानी कि यहाँ पे धर्म के हिसाब से भी बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ। उदयमती दोतर, यहाँ पे जो उदयमती की जो बेटी थी वो रूलर थी जूनागढ़ की। उनकी बेटी का नाम था राखेनगर। उन वो उनका मैरिड वो उन वो मैरिड हुई थी, उनकी शादी हुई थी भीमदेव वन के साथ। सोलंकी रानी उदयमती। अब यहाँ पे रानी उदयमती के बारे में बात हो रही है कि रानी उदयमती, यहाँ पे जो रानी उदयमती है उन्होंने वर्ल्ड फेमस स्टेपवेल बनवाया था रानी की वाव इन पाटन। तो फिर ये वर्ल्ड फेमस स्टेपवेल रानी की वाव इसे डिक्लेयर किया गया था, ये बताया गया था कि ये वर्ल्ड फेमस है। वो किसने बताया था? World heritage site by UNESCO ने बताया था। सिद्धराज जयसिंह मदर, सिद्धराज जयसिंह की मदर का नाम क्या था? Minal Devi, Maya Nala Devi was the ideal queen mother. वो एक आइडियल क्वीन की मदर थी, एक आइडियल, एक होशियार रानी की माँ थी। She did not lot of things to give justice. उन्होंने न्याय देने के लिए बहुत कुछ किया था। उन्होंने ऐसा किया था, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने सोमनाथ पे बहुत से लोग पहले तीर्थ यात्रा में जाते थे, तो उन्होंने जो तीर्थ यात्रा पे जाते थे तो जो सब पैसा लगता था, जो सब टैक्स लगता था, वो सब उन्होंने हटवा दिया था। और उन्होंने मालव लेक भी बनवाया था धोलका में। During the reign of Siddharaj Jaisingh Kali Kal Sarvagna, Siddharaj Jaisingh के रूल में हेमचंद्राचार्य जी ने एक बुक लिखी थी, ग्रामर बुक लिखी थी, जिसका नाम था Siddha Hem Sad Dhanushasan. When the procession of this scripture was carried out on a, an elephant in the town, the king of Patan, जो राजा थे, इन्होंने जो बुक लिखी थी हेमचंद्राचार्य जी ने सिद्ध हेम सद धनुशासन, वो एक राजा थे द किंग ऑफ पाटन, जो पाटन के राजा थे, वॉक्ड अलोंग, उन्होंने वो उनके जो हेमचंद्राचार्य जी ने जैसा जैसा कहा था, जैसा ऐसा लिखा था, वो भाई तुम ऐसा मत कर, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, ये सब चीज़ उन्होंने फॉलो किया था और लोगों से भी फॉलो करवाया था। Kumarpal also work for this public welfare. Kumarpal ने भी ये पब्लिक वेलफेयर के लिए पब्लिक को सिखाया, समझाया सिद्ध हेम सद्धनुशासन बुक से सीख लेकर। He was highly influenced by Acharya Hemchandracharya. उन्होंने वो बहुत ही ज़्यादा प्रभावित हुए थे आचार्य हेमचंद्राचार्य से। बीइंग इंस्पायर्ड बाय हिम, उनसे इंस्पायर्ड होकर कुमारपाल बैन, उन्होंने गैम्बलिंग बैन करवा दिया था, यानी कि जो जुआ सभी लोग खेलते थे वो सब बैन करवा दिया था। एनिमल स्लॉटर, जो लोगों को मारा जाता था वो सब भी बंद करवा दिया था, जो सॉरी लोगों को नहीं एनिमल्स को जो मारा जाता था वो सब भी उन्होंने बंद करवा दिया था। In the states and issued strict instruction for non violence, उन्होंने नॉन वायलेंस कर दिया था अपने स्टेट में सभी को, और ये स्ट्रिक्टली सबको ऐसा नॉन वायलेंस ही रहना पड़ेगा, कोई भी वायलेंस नहीं रहेगा। Hemchandracharya ji has enhanced the prestige of the king by writing the book Kumarpal Charitra. तो फिर हेमचंद्राचार्य जी भी बहुत खुश हुए थे कि भाई ये राजा कितना अच्छा है, इसने मेरे से प्रभावित होकर इतना अच्छा काम किया। तो इस वजह से हेमचंद्राचार्य जी ने एक और बुक लिखी जिसका नाम था कुमारपाल चरित्र। ये जो कुमारपाल चरित्र है वो कुमारपाल राजा के ऊपर लिखा गया है। Ajay Pal become the ruler of Patan. अब यहाँ पे जो पाटन के जो राजा थे कुमारपाल के बाद अजय पाल बने। After the reign about four years his son Mulraj, चार साल के चार साल उन्होंने राज किया था। उसके बाद उनका बेटा मूलराज टू आता है, वो रूल करता है गुजरात के ऊपर। मूलराज टू शिहाबुद्दीन घोरी के द्वारा हार गया था at young age when he invaded Gujarat around 1178। जब वो शिहाबुद्दीन घोरी 1178 में जब आया था गुजरात में, तो फिर ऐसा युद्ध हुआ था और उसमें कौन हारा था, उसमें हार गया था मूलराज टू। नादोल चहमन रूलर, जो नादोल के जो चहमन रूलर थे कलहन एंड हिज ब्रदर और उसके भाई कीर्तिपाल, उन्होंने भी उनकी हेल्प की थी। किसकी? मूलराज टू की हेल्प की थी। As the power of the Solanki ruler weakening, तो इस वजह से जो सोलंकी रूलर्स की पावर थी वो कम होने लगी थी। The Vaghela dynasty came to the power on the throne. अब उसके बाद सोलंकी डायनेस्टी के बाद आता है वाघेला डायनेस्टी ऑफ गुजरात। वाघेला, अब यहाँ पे जो वाघेला डायनेस्टी है ना, वो सोलंकी राजाओं की बहुत ही ज़्यादा इज्जत करती थी, वो उनकी वो उनका समझ लो वो दयाल, मतलब वो उनके प्रति बहुत लोयल थे। Solanki king gave village name. अब यहाँ पे जो सोलंकी राजाओं ने उन्होंने एक विलेज का नाम रखा था व्याघ्रपल्ली टू अर्नोराज। अब वो उन्होंने गिफ्ट किया था अर्नोराज को in return of their services, क्योंकि क्योंकि उन्होंने उनकी मदद की थी। राजाओं ने जो उन्होंने दो भाई, दो भाइयों ने मदद की थी, इसके बदले में उन्होंने उनको गिफ्ट किया क्या, व्याघ्रपल्ली गाँव। His descendants were called Vaghela. इसके बाद से ये वाघेला कहलाने लगे थे after the name of the village, village के नाम के बाद से। Originally they too were of the Chalukya clan. वो चालुक्य क्लैन के थे, वो भी चालुक्य क्लैन के ही थे। रूलर्स जैसे, रूलर्स जैसे कि वीर धवल, विशाल धवल, विशाल देव, अर्जुन देव, सरंग देव और वाघेला डायनेस्टी। इन्होंने वाघेला डायनेस्टी में रूल किया था। During the region of Veer Dhaval, Veer Dhaval के रीजन में Gujarat and had efficient and skilled minister. उस समय पे गुजरात के पास एफिशिएंट और बहुत ज़्यादा स्किल्ड, बहुत ज़्यादा अच्छे मिनिस्टर थे, जैसे कि Vastupal, Tejpal. Because of the proficiency of this minister, ये मिनिस्टर के कारण ही Gujarat could face the battle against the Muslim. Delhi Sultanate was established in Gujarat at the time of Karnadev Vaghela. जो दिल्ली सुल्तान थे उन्होंने अपना राज्य स्थापित किया था गुजरात में कर्णदेव और कर्णदेव वाघेला के टाइम में। ये लास्ट रूलर वाघेला डायनेस्टी थी ये कर्णदेव वाघेला। अब यहाँ पे आप सोच रहे हो कि कर्णदेव वाघेला हारे क्यों? क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो उनकी स्किल्ड मिनिस्टर से वास्तुपाल और तेजपाल, उन्होंने उनके साथ विश्वासघात किया था और फिर वो सुल्तान यानी कि सुल्तान इन लोगों के साथ जुड़ गए थे। इस वजह से जब उनके पास कोई मिनिस्टर ही नहीं रह गया था युद्ध में, इस वजह से वो हार गए थे। Bengal was ruled by Pal dynasty. यहाँ पे जो बंगाल है उसने पल डायनेस्टी में रूल किया था। In the middle age of eighth century, eighth century के मिडल एज में this dynasty was called Pal वंश। इस डायनेस्टी को हम पल वंश के नाम से भी जानते हैं। A Bengal since the word Pal, जो बंगाल है वो वल, वो जो वर्ड पल है उसके नाम से जाना जाने लगा था। कि हम after the name of the founder of the dynasty. जो फाउंडर थे डायनेस्टी के उनका नाम था पल, इस वजह से जो बंगाल था वो भी पल नाम से जाने लगा, जाना जाने लगा था। And his descendants, this dynasty was founded by a king name Gopal. ये जो डायनेस्टी था वो गोपाल के नाम से ये जो ये जो डायनेस्टी था, इसके फाउंडर गोपाल थे। तो गोपाल के अंदर पल आता है, इस वजह से इस डायनेस्टी को पल नाम से जाने जाने लगा था, ठीक है? बंगाल को पल नाम से जाना जाने लगा था। After the downfall of Pal dynasty, अब यहाँ पे जब पल डायनेस्टी का खात्मा हुआ, सेन डायनेस्टी आता है। सेन डायनेस्टी को founded, the Sen dynasty was founded in, ये जो सेन डायनेस्टी था वो बना था one zero nine five A D में। Vijay Sen was the first eminent kingdom king of this dynasty. इस डायनेस्टी के सबसे पहले जो राजा थे वो थे विजय सेन। His son Ballal, उनके जो बेटे थे बल्लाल सेन, उन्होंने कंपोज किया था दन सागर। उन्होंने बनाया था दन सागर और अद्भुत सागर टेक्स्ट, उन्होंने लिखी थी ये दोनों text. After conquering Gujarat from Karnadev Vaghela, Karnadev Vaghela से गुजरात लेने के बाद, अब ये तो यहाँ से हमने बंगाल के बारे में पढ़ना स्टार्ट किया, लेकिन हमें हमने ऊपर देखा था कि भाई कर्णदेव वाघेला से सुल्तान ने अपना अरे गुजरात को ले लिया था। Sultan of Delhi appointed Nazim Subas. These governors carried out the administration of the state. फिर इन्होंने अपना स्टेट चलाया। Zafar Khan change his name. अब यहाँ पे जो सुल्तान थे उनका नाम था जफ़र खान। तो यहाँ पे जो जफ़र खान थे उन्होंने अपना नाम बदल के मुजफ्फर शाह रख दिया था। देयर वर फोर्टीन सुल्तान, यहाँ पे जो इनके राज्य में चौदह सुल्तान्स ने राज किया था इनके डायनेस्टी में, जैसे कि उनमें से कुछ है अहमद शाह, महमूद शाह, बेगदा, बहादुर शाह, ये सब राजा थे जिन्होंने राज किए थे। The Sultan period came to the end. अब ये जो सुल्तान पीरियड था उसका भी खात्मा आया सिक्सटीन सेंचुरी में, विद द बिगनिंग ऑफ जो जब सिक्सटीन सेंचुरी जब मुगल राज स्थापित हुआ तब सुल्तानों का भी खत्म हो गया राज। तो फिर अब हम साउथ इंडिया के स्टेट्स के बारे में बाद में पढ़ेंगे, यानी नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो फिर अभी तक इसके पहले हमने हर वीडियो में, हर वीडियो के मिला के हमने ये जाना कि भाई नॉर्थ इंडिया के जो सब राजाओं थे उन्होंने कैसे राज किए, कौन से कौन से राजा एक के बाद एक आते रहे, कैसे वो हारे, ठीक है। तो इसी के साथ आपका ये नॉर्थ इंडिया की कहानी तो ख़त्म हुई। तो अगले पार्ट से हम साउथ इंडिया की कहानी पढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।